हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो जैसा कि आपको पता होगा कि कुछ दिनों पहले सरकार के द्वारा Ordnance Factory बोर्ड के corporatisation के लिए मंजूरी दे दी गई थी। बेसिकली यहाँ पे Ordnance Factory बोर्ड के अंतर्गत 41 Ordnance Factory हैं जो पूरे देश भर में काम कर रही है। इनका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? डिफेंस रिलेटेड इक्विपमेंट का निर्माण करना। जैसे कि हमारे सेनाओं के द्वारा जो यूनिफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है उसका निर्माण Ordnance Factory के अंतर्गत होता है। उसके अलावा जो हथियार का, जो पैरासूट्स वगैरह का, जो तोप का, जो अलग अलग व्हीकल का इस्तेमाल किया जाता है डिफेंस सेक्टर में, उन सबका निर्माण Ordnance Factory के अंतर्गत होता है। तो यहाँ पे सरकार ने इसके corporatisation के लिए मंजूरी दे दी थी। अब यहाँ पे बहुत लोगों को लग रहा है कि Ordnance Factory का निजीकरण हो रहा है, इसको प्राइवेट लोगों के हाथों में दिया जा रहा है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। corporatisation का क्या मतलब होता है? बेसिकली ये एक रीस्ट्रक्चरिंग प्रोसेस है। इसमें जैसे कि देखिए 41 जो Ordnance Factory हैं, Ordnance Factory बोर्ड के अंतर्गत जो 41 Ordnance Factory हैं उसको यहाँ पे रिड्यूस करके कितना कर दिया जाएगा, सात अलग अलग कॉर्पोरेट एंटिटीज में इसको तब्दील कर दिया जाएगा। यानी कि क्या होगा कि ये रहेगा सरकारी ही, इस पे जो कंट्रोल रहेगा वो सरकार का ही रहेगा, लेकिन ये जो काम करेगी वो किस तरीके से करेगी, जैसे कि एक प्राइवेट एंटिटी करती है उस तरीके से ये काम करेगी। अब देखिए 41 से इसको 7 कर दिया जाएगा, इसका क्या मतलब है? अभी जो 41 अलग अलग Ordnance Factory हैं उसमें क्या है कि मान लीजिए कि 10 ऐसे Ordnance Factory हैं जो कि सिर्फ सेनाओं के लिए कपड़ों का निर्माण करती है, उसके लिए यूनिफॉर्म का निर्माण करती है, तो उन सभी को एक में ला दिया जाएगा, एक एंटिटी उसको घोषित कर दिया जाएगा। उसके बाद कुछ ऐसी है जो सिर्फ व्हीकल्स का निर्माण करती है, तो उसको एक एंटिटी में घोषित कर दिया जाएगा। ऐसे करके साथ में इसको सात नए कॉर्पोरेट एंटिटीज में इसको तब्दील कर दिया जाएगा, जिस पे पूरी तरह से सरकार का ही कंट्रोल होगा, इसका निजीकरण अभी नहीं किया जा रहा है। लेकिन Ordnance Factory के अंतर्गत जो एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, जो वर्कर्स काम करते हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि सरकार का ये पहला स्टेप है निजीकरण के तरफ। सरकार का मुख्य उद्देश्य है कि Ordnance Factory को, Ordnance Factory का प्राइवेटाइजेशन ही सरकार का मुख्य उद्देश्य है। और इसको लेकर के जो Ordnance Factory में वर्कर्स हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, उनके द्वारा हड़ताल किया जा रहा है, इसका विरोध किया जा रहा है। अब इसी को लेकर के क्योंकि जो हमारे defence minister Rajnath Singh, उनके द्वारा कहा गया है कि ये जो आपका फैसला है सरकार का, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारे देश में जो Ordnance Factory हैं उनके द्वारा जो डिफेंस इक्विपमेंट का प्रोडक्शन किया जा रहा है उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगी और हमें जो दूसरे देशों से सामान मंगाना पड़ रहा है उसमें भी कमी आएगी। और इसीलिए सरकार ने यहाँ पे क्या किया है, इस चीज़ को, इस प्रोटेस्ट को रोकने के लिए सरकार एक नई बिल को लेकर के आई थी। बेसिकली ये ऑर्डिनेंस था, यानी कि ये क्या था, अध्यादेश था, ठीक है। अभी इसको Lok Sabha में पास किया गया है। आपको पता है कि Lok Sabha में पास होने के बाद ये राज्यसभा में पास होगा और उसके बाद फिर राष्ट्रपति से हस्ताक्षर होगा और उसके बाद ये कानून बनेगा। बेसिकली इसका नाम क्या है? Essential Defence Services Bill 2021। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में कि किस तरीके से ये जो Ordnance Factory के अंतर्गत एम्प्लॉयज़ काम कर रही है उनको प्रोटेस्ट करने से प्रोहिबिट करती है, उन पे प्रतिबंध लगाती है कि वो प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हैं, हड़ताल नहीं कर सकते हैं, अपनी किसी मांग को लेकर के वो हड़ताल नहीं कर सकते हैं। बेसिकली देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें समझने की ज़रूरत है कि Essential Defence Services होता क्या है। तो देखिए बेसिकली हमारे देश में जो इस्टेब्लिशमेंट, जो ऑर्गेनाइजेशन डिफेंस रिलेटेड इक्विपमेंट का निर्माण करती है, उसका प्रोडक्शन करती है, वो सेक्टर क्या कहलाती है? Essential Defence Services सेक्टर कहलाती है। उसके अलावा देखिए सरकार के पास यहाँ पे ये पावर है कि सरकार किसी भी सेक्टर को defence sorry essential defence service घोषित कर सकती है। अगर वो सेक्टर किसी कारणवश बंद हो जाता है, स्ट्राइक के कारण उस सेक्टर में काम नहीं हो रहा होता है, तो हमारे देश में जो डिफेंस इक्विपमेंट है या फिर जो गुड्स है उसके प्रोडक्शन पे प्रभाव पड़ता है, गुड्स के ऑपरेशन और मेंटेनेंस पे प्रभाव पड़ता है, उसके रिपेयर पे प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे सेक्टर को सरकार यहाँ पे Essential Defence Services सेक्टर घोषित कर सकती है। तो ये वाला बिल लेकर के सरकार आई है। बेसिकली ये बिल क्या करता है, बिल यहाँ पे सरकार को ये पावर दे देता है कि सरकार यहाँ पे नोटिस जारी कर सकती है वैसे Ordnance Factory को, वैसे यूनिट को जो कि Strikes पे जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे Strikes, lock-outs और ले-ऑफ्स, इन सभी पे जो है सरकार प्रतिबंध लगा सकती है। देखिए ले ऑफ क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको हटा दिया जाता है, Hindi में से हम छटनी कहते हैं। तो इन सब प्रक्रिया पे सरकार यहाँ पे प्रतिबंध लगा सकती है। अगर सरकार को ऐसा लगता है कि इस तरीके से स्ट्राइक करने से हमारी देश की जो सिक्योरिटी है उस पर प्रभाव पड़ेगा, जो पब्लिक ऑर्डर है वो बिगड़ेगा, ठीक है, तो इस तरीके से सरकार का, सरकार के पास यहाँ पे इस बिल के थ्रू जो है वो पावर आ जाता है कि वो स्ट्राइक पे पूरी तरह से रोक लगा सकती है। ये रोक कितने दिनों के लिए हो सकता है? तो देखिए इनिशियली जो है ये छः महीने के लिए होगा, उसके बाद सरकार इसको और छः महीने के लिए बढ़ा सकती है। और अगर मान लीजिए किस तरीके से इसको इलीगल घोषित किया जाएगा स्ट्राइक को, तो देखिए अगर स्ट्राइक शुरू होने के बाद सरकार प्रोहिबिशन ऑर्डर को पास करती है तभी भी ये इलीगल कहलाएगा, और अगर स्ट्राइक शुरू होने वाला है उससे पहले सरकार प्रोहिबिशन ऑर्डर पास करती है कि ये स्ट्राइक नहीं होना चाहिए, इस पे प्रतिबंध लगाते हैं हम, तभी भी वो जो स्ट्राइक है वो इलीगल कहलाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये कानून बन गया होगा। अगर कोई एम्प्लॉय अगर इसको वायलेट करता है जो भी कानून है, तो उस कंडीशन में उसे एक साल तक की सज़ा या फिर दस हज़ार रुपये फ़ाइन लग सकता है, या फिर दोनों का उसे सामना करना पड़ सकता है, ये इस बिल में लिखा हुआ है। अब अगर हम बात करें कि किस तरीके से ये लोगों को प्रभावित करेगा, तो देखिए ये डायरेक्टली 41 Ordnance Factory जो हमारे देश में काम कर रहे हैं उसमें जो सत्तर हज़ार तकरीबन एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनको ये डायरेक्टली उन पे प्रभाव डालेगा, क्योंकि वो शुरू से विरोध कर रहे हैं सरकार के इस मूव को, corporatisation के मूव को, कि सरकार 41 Ordnance Factory को यहाँ पे डिक्रीज करके 7 Ordnance Factory में तब्दील कर रही है। उनके द्वारा बेसिकली जो मेन डर है वो क्या है, उनको ऐसा लगता है कि उन्हें जो अभी सर्विस मिल रही है, रिटायरमेंट कंडीशन में जो उनको सर्विस मिलेगी, जो सरकार के द्वारा फैसिलिटी उनको प्रोवाइड कराई जा रही है, अगर ये corporatisation प्रोसेस पूरा हो जाता है तो वो सर्विस से ये वंचित हो जाएंगे और इसी के लिए इनके द्वारा जो है इतना ज़्यादा विरोध किया जा रहा है। अब आपको ये बताना है, फिलहाल तो ये बिल जो है अभी तक Lok Sabha से सिर्फ पास हुआ है, राज्यसभा और राष्ट्रपति के पास से पास होना इसे बाकी है। तो अब आपको ये बताना है कि आप इस बिल के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए।